हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Pro Plus Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन की हीटिंग की हीटिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फोन हीट होता है यानी कि गर्म होता है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले मोबाइल फोन को रिबूट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रिबूट करने से। ठीक है, आपको जो कुछ बातों का ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, कभी भी आप अपने मोबाइल फोन को चार्ज करते हैं ना, तो मोबाइल फोन को चार्ज करने के लिए आपको हमेशा अपने मोबाइल फोन के साथ वाला चार्जर आपको यूज करना है। कभी कभार ऐसा होता है हम किसी भी दूसरे मोबाइल फोन का चार्जर यूज कर लेते हैं अपने फोन को चार्ज करने के लिए, इससे हमारा मोबाइल फोन जो है ना हीट होता है, गर्म होता है। क्योंकि देखिए दूसरे मोबाइल फोन का जो चार्जर होता है वो हमारे फोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, इस कारण मोबाइल फोन हमारा हीट करता है। ठीक है, इस बात का ध्यान रखना है। एक चीज और ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने मोबाइल फोन को चार्जिंग पे लगाते हैं तो मोबाइल फोन को चार्जिंग पे लगा के अपने फोन को इस्तेमाल नहीं करना है, इससे मोबाइल फोन जो है हीट होता है। ये छोटी छोटी बातें भी आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की हीटिंग की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, आपको जो है कुछ बातों का ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, कभी भी आप, आप, आप अपने मोबाइल फोन में गेम खेलते हैं ना, अगर आप इंटरनेट चालू करके कोई भी ऑनलाइन गेम खेलते हैं तो इससे मोबाइल फोन जो है हीट होने लगता है। ठीक है, और देखिए अगर आप अपने मोबाइल फोन को कंटिन्यू अगर ज़्यादा देर तक यूज़ करते हैं, जैसे कि मान लीजिए एक दो तीन घंटे अगर आपने कंटिन्यू यूज़ करा अपने फोन को और तुरंत ही अगर आप अपने मोबाइल फोन को चार्जिंग पर लगा देंगे तो इससे मोबाइल फोन जो है ना हीट होने लग जाएगा, गर्म होने लग जाएगा। दोस्तों आपको जो है ना मोबाइल फोन को दस पंद्रह मिनट का रेस्ट देके तब आपको चार्जिंग पर लगाना है, इससे आपका मोबाइल फोन हीट नहीं करेगा। ठीक है ना, ये छोटी छोटी बातें भी आपको ध्यान में रखनी है। अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं कोई भी, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको ना सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। ठीक है, रीसेट आप लिखेंगे तो नीचे आपको ना फैक्ट्री रीसेट का एक ऑप्शन हो जाएगा थोड़ी देर में। यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको मोबाइल फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद आपको मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपके मोबाइल फोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपके फोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपका मोबाइल फोन हीट कर रहा है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। ठीक है।